प्रभू, आपके इस आलिंगन के पस्चात ये प्रतीत हो रहा है कि जैसे मैं समस्त भाव बंधनों से मुक्त हो गया हूँ, मेरा मन मस्तश्क, मेरा चित एक असीम शांती और अलोकिक आनन्द से परिपूर्ण हो गया है प्रभू। यही सिति होती है कैवल्ले की हनुमान, हम यह सुग्रीव से बेंट करने आए हैं। मैं शीग्र ही आपको वहाँ पर ले चलता हूँ, प्रभू। उस परवत के शिखर पर। लक्ष्मन, हमें शीग्री उस परवत शिखर पर चड़ना होगा। शमा करे प्रभू। रिश्यमूख परवत पर चड़ाई करना अत्यंत कठिन है। यदि आपको आपत्ती ना हो, तो मैं आप दोनों को अपने कंधों पर बिठा कर वहाँ ले जा सकता हूँ। ये कैसे संभव है हनुमान। लक्ष्मन भैया, जिसके साथ प्रभू श्री राम हो, उसके लिए क्या संभव और क्या असंभव। जय श्री राम। आपकी आज्या है प्रभू। एक्ष्मन okra एक्ष्मन पर एक्ष्मन आईए प्रभू, आईए भ्राता लक्ष्मन संकोच मत कीजिए आपकी सेवा करना तो मेरा सोभाग्य होगा अपने इस सेवक को सेवा का अफसर दीजिए प्रभू लक्ष्मन जए श्री रां आईए जए टुम खेर लक्ष्मन आईए जएट लक्ष्मन आईए भ्रास शरी इस सेवक मत करना भ्रास भ्रास वल्त्राइथ टुमन मत करना दो यह से वे इस दुमन खोज केहे तू जान किमाई राम लखन पंपा सुर आई दुरगम काजबज रंग सवारा धरलियो भीम रूप आकारा कांधे पेगो रात बिठाई हनुमत यात्रा पून कराई रगुनन्दन हरशित पुलकिता सेवत राम शिवांश मुदिता ये गाथा बाहबली हनुमत की रुचकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनन्दन राम महराज सुक्रीव वो देखिये हनुमान जी आ गए उनके साथ दो तपस्वी भी हैं और उनके साथ दो धनुर्धारी तपस्वी भी हैं हनुमान इन धनुर्धारियों को यहां क्यों दा रहें नजाने ये मित्र हैं ये शत्रू चलिए प्रभु प्रभु आएं आए प्रभु भ्राता सुग्रिय ये प्रभु श्री राम हैं और ये इनके अनुज भ्राता लक्षमन कौशलाध हिपती महराज दशरत के पुत्र हैं ये प्रभु श्री राम विशेश रूप से आपसे भेट करने आये हैं प्रभु श्री राम ये महाबली सुग्रीव हैं प्रणाम मानदाई दुर्भाग येवश इनके भ्राता वाली के कारण इन्हें अपने राजपाट का त्याग करना पड़ा और रेश्य मुख परवत पर शरण लेनी पड़ी और ये रिक्ष राज जामवंत जी हैं हमारे जेश्ट सदस्य और मार्ग दर्शक परणाम रीच राज परणाम अवत कुमार बानर राज सुग्रीव जी हम यह इसलिए आये हैं कि आप मेरी भार्या सीता को ढूणने में मेरी सहायता करें राक्सेश राज रामन उन्हें अपरित करके अपने विमान में तहीं ले गया है विमान से मेरी रक्षा कीजिए ना राभू मेरी रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए हनुमान को क्या हुआ कस्मात कहां जा रहे हैं मुझे आपसे सहायता प्राप्त करने का सुझाव महातपस्विनी माता शबरी ने दिया था श्री राम मैं आपकी भार्या को ढूंडने में आपकी सहायता अवश्य करता किन्तु इस समय मैं रिश्यमुख परवत की सीमा से बाहर नहीं जा सकता इस सीमा को लांगते ही वाली भाया अवश्य मेरा वद्ध कर देंगे वज कर दूंगा मैं उस पीट पीछे वार करने वाले कायर भाई सुग्रीम का वास्तम मैं वो मेरा भाई नहीं शत्रू है मात्र शत्रू रिश्यमुख परवत पर चिपकर बैठा है वो धूर्त मैं उस संपूर्ण परवत को चला करीब भस्म कर दूंगा स्वामी छोबी करना हो सोच विचार करके कीजेगा सुना है उस परवत पर हनुमान और सुग्रीव के साथ कुछ और योद्धा भी जुड़ गये हैं कुछ योद्धा तो क्या वो योद्धाओं की पूरी सेना भी ले आए तो महांतम वाली के समक्ष कोई पल भर भी नहीं टिक पाएगा स्वामी आपकी वल और वीरता पे मुझे कोई संद्य नहीं है परन्तु नीती हमेशा ही कहती आई आपका शत्रूप कितना शक्ती शाली है या किस प्रकार वो शक्ती संचे कर रहा है इस पर सदा ही आपकी दृष्टी होनी चाहिए सत्य कह रहे हो तुम मैं शीगरी अपने गुप्तजरों को वहाँ भेजूँगा मैं भी तो देखूँ किसे बुलाए अपनी सहायता के लिए उस कायर में शीराम पत्नी विचोओ की पीड़ा मैं भली भाती समझ सकता हूँ क्योंकि मेरी पत्नी को भी बलपुर्वक मुझसे दोर कर दिया गया है प्रभू प्रभु श्री राम ये आभुशन देखिए ये आभुशन कदाचित माता सीता के ही है ये आभुशन देखिए ये आभुशन देखिए कर दय दूए झाल जल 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 झाल झाल लक्ष्माण भैया जामवंत जी ने मुझे बताया था कि माता सीता का स्वेंबर बहुत ही भव्य था और विवाह भी बड़ी धुमधाम से हुआ था फिर ऐसा क्या हो गया कि प्रभू श्री राम माता सीता से विलग हो गये हैं? और आप लोगों के तन पे ये राजसी वस्त्र के स्थान पर ये तपस्वी के वस्त्र क्यों? अनुमान जी हुआ ये की विवाह के पश्चात हमसबा ये उद्ध्या लोट आए तब पिता श्री महराज दश्रत ने युवराजपत के लिए बड़े भईया श्री राम के राज्या भिशेक की घोशना करा दी किन्तू माता कैकई चाहती थी युवराजपत भराटा भरत को मिले पर ये तो अनुचित है प्रभुश्री राम तो जेश्ट है और भराटा भरत कनिश्ट हाँ, किन्तू एक समय पिताश्री ने माता कैकई को दो इच्छित वर कभी भी मांगने का वचन दिया था उसी वचन का लाब उठाया माता कैकई ने फिर कौन से दो वचन मांगे माता कैकई ने? भराटा भरत के लिए सिंगासन और भाईया राम के लिए चौदा वर्ष का वनवास ये तो बड़ा ही कठोर वचन मांग लिए माता कैके ने रखुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन न जाई वचन की बेडियों ने विवश कर दिया था पिताश्री को फिर क्या हुआ फिर माता कैके ने अपने कक्ष में उपस्थित होने के लिए उन्हें संदेश भिजवाया महराज ऐसे में यदि मैंने मैंने राम को सब कुछ द्याग कर वनवास जाने को कह दिया तो कहीं वो ख्रोधित होकर वित्रो न कर उठे महराज हो सकता है महाराज हो सकता है कि कि वो मुझ पर आक्रमन भे करते तब तो तुमने अब तक राम को पहचाना ही दे मैं ये सब कुछ भी नहीं जाने आपको सतर्क रहना होगा जब राम माता आपने मुझे बुलवाया राम मेरे पुत्र ये क्या माता? पेता अश्री को क्या हुआ? पेता अश्री आप कुछल तो है ना ये ये कुछल से है इनकी जिन्ता तुम मत करो राम मैंने तुम्हें याँ किसी विशेश कारन से बुलाया आदेश किजे माता आपकी आग्या का पालन होगा युवराजबत के लिए राजय अभिशेग तुम्हारा नहीं मेरे कुत्र भरत का होगा और तुम्हें चोदा वर्षों के लिए वन्भी पास करना होगा कथनी सहच है और करनी कथिन है नार राम आपकी आग्या मुझे स्विकार है माता माता के इच्छा मेरे लिए सर्वों परें माता के अन्याए पूर्ण आदेश को भी बड़ी सहच्छता और प्रसन्यता के साथ स्विकार किया हां माता की इच्छा पूर्ती के लिए उसी क्षण भाईया राज सुक को त्यागने के लिए तत्पर हो गए भावी माने भी साथ जाने की ठान ली और मैं मैं तो ठैरा बड़े भाईया की परच्छाई मैं इंके बिना कैसे रह सकता था भाईया के लिए ये सब स्विकार करना अत्यंत कठिन था फिर हम सब अयुध्या से चले गए 13 वर्षों तक हमने वनों में सुक पुर्वक जीवन व्यतीत किया अनेको रिशी मुनियों का अशिरवात प्राप्त किया किन्तु वनवास के अंतिम वर्ष में दुर्भग्य की काली चाया ने हमारे सुखों को लील लिया मैं हूँ सुथ नखा